हेलो गाइज, आपके अपने चैनल Share Market Stalker में आपका स्वागत है। सो गाइज, आप Telegram चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं, इसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिलेगा, वहां पर क्लिक करके चैनल को ज्वाइन करके जो भी आपकी क्वेरी है वो डायरेक्टली मुझसे पूछ सकते हैं। सो गाइज, इस वीडियो में बात करेंगे GTL Infrastructure लिमिटेड। आज की कंडीशन की बात करें तो गाइज दोबारा से अपर सर्किट लग चुका है, लोअर सर्किट से अपर सर्किट। सो गाइज, आज मॉर्निंग से मैं इसको पूरा देख रहा हूँ, इवन क्या हो रहा है एग्जैक्टली। मॉर्निंग की बात करें तो करीब करीब 15 से 20 करोड़ के आसपास क्वांटिटी सेल के लिए लगी हुई थी लोअर सर्किट पे। उसके बाद क्वांटिटी कम हुई, करीब करीब 8 करोड़ के आसपास जो कि लोअर सर्किट पे सेल के लिए लगी हुई थी, एंड अपर सर्किट पे करीब करीब 11 से 12 करोड़ के आसपास आ चुकी थी। एंड उसके बाद एकदम से जैसे ही आधे घंटे बाद देखा मैंने, इमीडिएटली इसमें अपर सर्किट लग गया। बट एक चीज कमाल की है, उससे पहले मैं क्वांटिटी काफी सारी उठा चुका था। सो गाइज, यहां पर पूरा डिस्कशन इस वीडियो के थ्रू करेंगे। सो गाइज, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें, अदरवाइज एक लेटेस्ट अपडेट न्यूज मिस कर जाएंगे। तो आज के हाई की बात करें दो रुपए दस पैसे इसका आज का हाई है, लो की बात करें एक रुपए नब्बे पैसे इसका आज का लो। अगर बावन हाई की बात करें चार रुपए पांच पैसे इसका बावन हाई है, लो की बात करें पैंसठ पैसे इसका बावन वीक लो है। अगर मैक्सिमम की बात करें तो मैक्सिमम जो कि करीब करीब यहां पर सौ रुपए के आसपास का शेयर हुआ करता था, और अभी एट प्रेजेंट जो कि बिल्कुल भी इसमें फ्लक्चुएशन नहीं मिल रहा है। अभी क्वांटिटी की बात करें तो अपर सर्किट पे करीब करीब अगर क्वांटिटी की बात करें दो से तीन करोड़ के आसपास क्वांटिटी बाय करने के लिए लगी हुई है। एंड अगर बात करें इसके एनालिसिस की तो काफी सारी चीजें बेटर नजर आ रही है। आज के वॉल्यूम ट्रेड की बात करें तो यहां पर जो वॉल्यूम ट्रेड हुआ है वो ऑफ कोर्स एक जो कि इवन सरप्राइजिंग वॉल्यूम ट्रेड हुआ है 32 करोड़ के आसपास एनएसई पे। एंड अगर बात करें बीएसई की तो यहां पर भी सवा पंद्रह करोड़ के आसपास वॉल्यूम ट्रेड हुआ है। एंड अगर बात करें स्वॉट एनालिसिस की तो 6 स्ट्रेंथ है, 8 वीकनेस है, 4 अपॉर्चुनिटीज है, 0 थ्रेट इसमें नजर आ रहा है। एंड अगर बात करें फेस वैल्यू की तो दस रुपए इसकी फेस वैल्यू मार्केट में मौजूद है। एंड आज की बात करें या फिर पहले भी इसमें जबरदस्त बाइंग हुई है, लगातार बाइंग की गई है। एंड मैंने पहले भी बोला था गाइस कि दो रुपए से नीचे अगर आपको मिले तो गाइस ऑफ कोर्स आपको एंट्री ले लेनी चाहिए, उठा लेने चाहिए शेयर। काफी चांसेस हैं शेयर प्राइस के ऊपर जाने के। नो डाउट कि यहां पर बल्क में क्वांटिटी डंप हुई है, जिसकी वजह से यहां पर दो तीन दिन लगातार इसमें लोअर सर्किट लगा था, करीब करीब ढाई रुपए से चल के जो कि एक रुपए नब्बे पैसे तक नीचे आया था। एंड अगर बात करें इसके सेंटीमेंट की तो सेंटीमेंट जो कि 78% बाय का, 16% सेल एंड 6% होल्ड करने का सेंटीमेंट इसमें नजर आ रहा है। एंड अपार्ट फ्रॉम दैट अगर बात करें यहां पर जो कि इवन फाइनेंशियल की तो फाइनेंशियल कंडीशन भी काफी बेहतरीन है। तीन सौ करोड़ का जो कि रेवेन्यू शो किया है इसने सितंबर क्वार्टर में। नेट प्रॉफिट की बात करें तो यहाँ पर 207 करोड़ का लॉस भी इसने जो कि बियर किया है। एंड ईपीएस की बात करें तो यहाँ पर भी सिचुएशन सेम है जो नेट प्रॉफिट की है। एंड अपार्ट फ्रॉम that अगर बात करें शेयर होल्डिंग की तो प्रमोटर होल्डिंग 3.33 परसेंट के साथ 100 परसेंट प्लेज भी इसमें मौजूद है। बट यहाँ पर होल्डिंग को डिक्रीज किया जा रहा है प्रमोटर द्वारा हर दो क्वार्टर में। बट चांसेस यही है कि जो दिसंबर का क्वार्टर है उसमें होल्डिंग डिक्रीज ना हो, क्योंकि हर दो क्वार्टर में होल्डिंग को डिक्रीज किया गया है। इस क्वार्टर में होल्डिंग को डिक्रीज किया गया है। एक्सपेक्टेशन यही है कि जो दिसंबर क्वार्टर है इसमें होल्डिंग को डिक्रीज ना किया जाए। एफआईआई की बात करें तो एफआईआई की होल्डिंग जो है यहाँ पर इंक्रीज हुई है सितंबर क्वार्टर में पॉइंट जीरो फाइव परसेंट के साथ। डोमेस्टिक इन्वेस्टर्स की बात करें तो यहाँ पर भी होल्डिंग को डिक्रीज किया गया है। एंड अगर बात करें पब्लिक होल्डिंग की तो पब्लिक होल्डिंग में इंक्रीमेंट देखने को मिला है सितंबर क्वार्टर में। अगर बात करें अदर्स की तो तीन क्वार्टर से बिल्कुल स्टेबल है holding point zero zero one percent के साथ। एंड अगर बात करें म्यूचुअल फंड की तो कोई भी होल्डिंग मौजूद नहीं है। फॉरेन इन्वेस्टर्स की बात करें तो होल्डिंग को इंक्रीज किया गया है पॉइंट जीरो फाइव परसेंट के साथ। एंड अब बात करते हैं इसकी जो कि डंपिंग हुई है ऑफकोर्स गाइस, जिसकी वजह से यहाँ पर जो कि इवन नीचे भी आया है। पंद्रह दिसंबर को पंजाब नेशनल बैंक ने डंप किया है। पंद्रह दिसंबर को जो कि दो तीन डंपिंग लगातार हुई है, क्योंकि बैंकों के पैसे भी इसमें लगे हुए हैं। एंड अगर बात करें इसके अलावा बल्क डील की बात करें तो यहाँ पर बल्क डील जो कि ये पुराना डेटा है, इवन यहाँ पर शो नहीं हो रहा, बट एक कुछ टाइम पहले ही इवन एक जो आईडीबीआई ट्रस्टशिप ने जो कि डंपिंग की हुई है, एक वीडियो के थ्रू मैंने आपको बताया था, जिसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिलेगा, वहां पर क्लिक करके वो वीडियो देख सकते हैं। तो गाइस काफी डंपिंग भी हो रही है, बट बैंकों के पैसे लगे ना लगे, it means कि बैंकों के पैसे बैंकों ने तो एक तरह से उधार भी लेते हैं इवन, तो वहां पर इतना मैटर नहीं करता जितना कि बड़े इन्वेस्टर्स का, लाइक जो कि प्रोमोटर या फिर कुछ ऐसे बड़ी कंपनी का इन्वेस्टमेंट हो, वो मैटर करता है ज़्यादा एज कंपेयर टू बैंकों के पैसे। सो गाइस यहाँ पर अगर एग्जैक्टली सिचुएशन की बात करें तो काफ़ी बेहतरीन है जीटीएल इंफ्रा की, क्योंकि अगर बात करें टेलीकॉम इक्विपमेंट की तो यहाँ पर काफ़ी सारे इवन जो कि 5G की अगर यहाँ पर लिस्टिंग हुई, लॉन्चिंग होगी, उस टाइम पर काफ़ी रिक्वायरमेंट होगी जीटीएल इंफ्रा की। कस्टमर बेस की बात करें तो कस्टमर बेस भी काफ़ी मजबूत है, लाइक भारती एयरटेल इसका कस्टमर है, वोडाफोन आइडिया इसका कस्टमर है। एंड अगर बात करें इसके अलावा टाटा टेली, इवन जियो, इवन काफ़ी सारे कस्टमर इसके जो कि एक बंच ऑफ कस्टमर इसके पास मौजूद है। It means कि जितने जो कि टेलीकॉम के जितने भी कस्टमर हैं वो इनके पास मौजूद हैं। तो गाइज वहां पर अगर 5G की लॉन्चिंग होगी तो नो डाउट की जो कि टावर है वो अपग्रेड करने पड़ेंगे एंड अपग्रेड करने के लिए ऑफ कोर्स जो कि जीटीएल इंफ्रा की रिक्वायरमेंट होगी। तो यहाँ पर काफ़ी चांसेस हैं शेयर प्राइस के ऊपर जाने के, अच्छा खासा बिजनेस आने के काफ़ी चांसेस हैं जो कि जैसे ही, क्योंकि एक्सपेक्टेशन यही है कि जो जो अभी 5G की लॉन्चिंग होगी वो इसी साल ही होनी है, क्योंकि एक वीडियो के थ्रू मैंने आपको बताया था, एक स्टेटमेंट भी आया था, इवन काफ़ी एक्सपेक्टेशन जो कि जीटीएल इंफ्रा शेयर लगाई जा रही है एंड जो प्राइस अभी है वो प्राइस कुछ भी नहीं है। आने वाले टाइम में वो प्राइस अगर आपको दस रुपये दिखेगा तो उस टाइम पर आप दस गुना शेयर कम ले पाएंगे। तो गाइस यहाँ पर एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी आप अभी भी मिस कर रहे हैं। जब इसकी वैल्यू करीब करीब डेढ़ रुपए के आसपास थी उस टाइम से मैं बोल रहा हूं गाइस कि इसमें एक एंट्री ले लीजिए, छोटी एंट्री ले या बड़ी एंट्री ले, बट एटलीस्ट एंट्री ले लीजिए, मिस मत करें। एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी आपके पास है, अगर ये मिस कर दी तो आपने जबरदस्त वाली चीजें मिस कर दी, जो कि आने वाले टाइम में एक बेहतरीन प्रॉफिट आपको दे सकता है जीटीएल इंफ्रा। एंड अगर बात करें जीटीएल लिमिटेड की तो गाइज ऑफ कोर्स वो भी इसी का ही, इवन इसी की ही ग्रुप कंपनी है एंड उसकी बात करें तो वो भी काफ़ी ऊपर गई हुई है, वैसे सेम ट्रैक पे वो भी थी एंड अभी जो उसका प्राइस है वो काफ़ी हाई है। तो गाइज एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी यहाँ पर मिस कर रहे हैं अगर आप जीटीएल इंफ्रा में एंट्री नहीं ले रहे तो हो सकता है आने वाले टाइम में एक बहुत ही बड़ा मल्टीबैगर साबित हो अगर बात करें जीटीएल इंफ्रा की, क्योंकि आने वाले टाइम में काफ़ी चांसेस हैं शेयर प्राइस के ऊपर जाने के। Target की बात करें तो guys of course first target आप पाँच रुपए के आसपास इसमें एक्सपेक्ट कर सकते हैं एंड लंबे टाइम के लिए हो सकता है दस से बारह रुपए के आसपास आपको ये प्रॉफिट जो कि पर शेयर इवन एक अच्छा खासा प्रॉफिट दे दे, क्योंकि जिस तरीके की जो आने वाले टाइम में जो 5G launching और उसमें जो रिक्वायरमेंट होगी टेलीकॉम इक्विपमेंट की, वो काफ़ी जो कि मददगार साबित हो सकती है जीटीएल इंफ्रा के लिए, क्योंकि उसकी रिक्वायरमेंट it means कि अपडेशन और वो सारी चीज़ें होनी ज़रूरी होंगी। So thanks lot for watching the video. So please take care, please like, comment, share and subscribe. Thank you, take care.